हेलो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर कर रही हूँ गेहूं के आटे की बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ते की recipe. तो इसके लिए हमें एक कप गेहूं का आटा ले लेंगे, साथ में हम आधा कप दही डालेंगे। दही जो है फ्रेश दही होना चाहिए, दही खट्टा नहीं होना चाहिए। तो दही को डाल देंगे और अच्छे से आटा के साथ मिक्स कर देंगे। तो दही को आटा के साथ मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डाल देते हैं पानी। तो मैंने यहाँ पे ज़रूरत के हिसाब से ही पानी को ऐड किए हैं। तो यहाँ पे मैंने आधा कप पानी को डाल दी है और आधा कप पानी डालकर मैं इसको मिक्स कर रही हूँ। टोटल मैंने यहाँ पे एक कप पानी और आधा कप दही डाले हैं। साथ में मैं देती हूँ हरा प्याज।
ऐड कर।
जो हरा प्याज का पत्ता होता है उसको ऐड कर देंगे दो चम्मच। जो दो चम्मच डाल देंगे बारीक से कटा हुआ प्याज, साथ में छोटा चम्मच से आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, कटा हुआ हरा मिर्च और एक चम्मच हम हरा धनिया डाल देंगे। साथ में दो छोटे चम्मच से दो छोटे चम्मच डाल देंगे गाजर, जिसको मैंने ग्रेट कर ली थी। अब मैं इसमें डाल देती हूँ एक चौथाई चम्मच से थोड़ा सा कम हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच चाट मसाला डाल देंगे। अब हम इसमें डाल देते हैं एक चौथाई चम्मच से थोड़ा सा कम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और स्वाद के हिसाब से नमक को डाल देंगे और इनको हम यहाँ पे मिक्स कर देते हैं। आप चाहे तो इसमें और भी वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं, जैसे कि बीन्स और कैप्सिकम को भी ऐड कर सकते हैं। तो ये जो है बैटर बन के तैयार है। इसको रख देते हैं साइड में। एक तवा को मैंने प्री हीट कर ली थी, तो तवा गरम है। इसमें हम डाल देते हैं एक छोटे चम्मच तेल और तेल को हम यहाँ पे फैला देते हैं। तेल की जगह आप घी का भी यूज़ कर सकते हैं। फिर इस बैटर को हम तवा पे डाल देंगे और फैला देते हैं। तो दोस्तों ये जो नाश्ता है बहुत ही झटपट से बनती है। आप सुबह के टाइम या बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बना सकते हैं। काफ़ी हेल्दी और खाने में भी बहुत ही टेस्टी होती है। तो इसको हम दो से तीन मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम में पकने के लिए छोड़ देंगे। जैसे एक साइड से ये थोड़ा सा सूख जाए ऊपर से तो हम इसको फ्लिप कर देंगे। इसको फ्लिप कर देंगे और फिर से हम गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम में रखते हुए इसको हम दो से तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। जैसे ही तीन मिनट तक पक जाए हम इसको फिर से फ्लिप कर देते हैं और एक मिनट के लिए पकाएंगे। फिर हम इसको निकाल देंगे। तो जो बची हुई बैटर है उसको भी हम सेम तरीके से पकाकर तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आपसे, आप वीडियो पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, इससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा ताकि आपकी दोस्तों तक, आपकी फैमिली तक मेरी recipe पहुंच सके और, और मुझे आपकी सपोर्ट मिल सके। मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ही ज़रूरत है दोस्तों। तो यहाँ पे नाश्ता जो है बनके तैयार है। आप इसको चटनी या दही के साथ सर्व कर सकते हैं। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद।